बहुत बहुत स्वागत है आपका। मुकाबले का पिचहत्तरवां मिनट चल रहा होता है। ये मार्से और नीस के बीच मुकाबला था कि तभी मैदान पर कुछ ऐसा होता है कि दर्शक जो हैं वो अपनी सीट छोड़कर मैदान की तरफ कूच करना शुरू कर देते हैं। ये क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, इन सारी चीजों के बारे में आपको बताएंगे। इसके पीछे दरअसल कौन था, ये सारी की सारी चीजें कैसे शुरू हुई, उन सारी बातों के बारे में भी आपको बताएंगे और क्यों नीस के Fans ने ऐसा किया इसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले ये विजुअल देखिए जो आए हैं क्राउड की तरफ से, क्राउड ने रिकॉर्ड किया है और इन तस्वीरों की चर्चा इस वक्त पे फुटबॉल जगत में हर जगह हो रही है। सबसे पहले ये तस्वीरें देखिए। तो ये तस्वीरें मुकाबले के बीच की हैं और मुकाबले के बीच अगर आप इन तस्वीरों को देखें तो आप निश्चित तौर पर ये सोच रहे होंगे कि भाई आखिर ऐसा हुआ क्यों। और हम ये तस्वीरें आपको पीछे भी दिखाते रहेंगे लगातार कि ये पूरी की पूरी तस्वीरों की वजह क्या थी। इन तस्वीरों की वजह जानने से पहले हम निश्चित तौर पर आपको बताना चाहेंगे कि ये जैसा हमने शुरुआत में भी कहा कि मार्से और नीस के बीच ये मुकाबला चल रहा था। पिचहत्तरवें मिनट में जो कुछ हुआ उससे पहले ही दरअसल ये जो कोना है जिस तरफ आप भीड़ देख रहे हैं और इस भीड़ की तरफ ही इस तरफ ये आप बोतलें देख सकते हैं। अगर आप इसे फुल फ्रेम अगर हम इस पूरे के पूरे विजुअल को दिखाएं तो आप समझ पाएंगे कि ये जो एक कोना है इस तरफ जो है सारी की सारी आ, जो है वो आ, बोतलें पड़ी हुई थी और इसमें जो है पिचहत्तरवें मिनट में जो है वो कॉर्नर लेने जाते हैं दिमित्री पायत और ऑब्वियसली बड़े खिलाड़ी हैं, तीन चांसेस मैच में क्रिएट कर चुके थे। हालांकि मार्से की टीम पीछे चल रही थी मुकाबले में और पिचहत्तरवें मिनट में अगर आप देखें तो नीस वन नील लीड कर रही थी इस मुकाबले में, लेकिन उसके बावजूद इस कोने से, जिस कोने की तरफ आप बोतलें पड़ी देख रहे हैं, लगातार नीस के Fans की तरफ से बोतलें फेंकी जा रही थी और फिर एक बोतल जो है वो दिमित्री के पास फेंकी जाती है। वो पूरी तरीके से गुस्से में आ चुके थे अब तक ये सारी की सारी हरकतें देखकर और उसके बाद वो एक बोतल वापस ऊपर फेंकते हैं। ये बार बार उन्हीं को निशाना बनाने के लिए किया जा रहा था। एक तरफ हम ये कहते हैं कि Fans के आने से निश्चित तौर पर ये सारी की सारी चीजें बेहतर हुई हैं, एक माहौल जो है वो बेहतर होता हुआ दिखता है और हम आ, कोशिश करेंगे आपको दिमित्री पायत की भी एक तस्वीर दिखा सकें ताकि आप समझ पाएं कि खिलाड़ी कौन थे। तो दिमित्री पायत की तरफ जब वो ये वो खिलाड़ी हैं जो निश्चित तौर पर उस वक्त पे कॉर्नर किक लेने जा रहे थे। मैच का पिचहत्तरवां मिनट था, पंद्रह मिनट और रह गए थे, इंजरी टाइम आप जोड़ लीजिए, उसमें थोड़ा सा और एड ऑन कर लीजिए, लेकिन नीस की तरफ इसका पूरा का पूरा नतीजा जा रहा था। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद अगर हम वापस आए तो उसमें आप ये समझ पाएंगे कि इस मुकाबले ये इस मुकाबले के बीच इन सारी तस्वीरों पर जब काबू पा लिया गया, जब मैदान फिर से एक बार क्लियर कर दिया गया, तो फिर रेफरी की तरफ से यह फैसला लिया जाता है और फ्रेंच फुटबॉल की तरफ से भी फेडरेशन जो थी उनकी तरफ से भी ये कॉल ली जाती है कि चलिए अब मैच के पंद्रह मिनट बचे हुए हैं, तुरंत जो है मैच को आगे बढ़ाया जाए। लेकिन इस दौरान जो मार्से के एक तरीके से आप मान लीजिए कि करता धरता मैनेजर हैं, वो निश्चित तौर पर प्रेसिडेंट के साथ मिलकर यह फैसला लेते हैं कि हम दोबारा मैदान पर नहीं उतरेंगे। और इसकी बड़ी वजह Fans की वो हरकतें थी, नीस के Fans की वो हरकतें थी जो बिल्कुल भी गवारा नहीं है, एक्सेप्टेबिलिटी आप बिल्कुल भी नहीं दे सकते हो ऐसी हरकतों को। मैच क्या हुआ जी, Match Suspend हो गया। नीस की टीम जो कि लिल के अगेंस्ट जीत कर आ रही थी, और लिल कौन सी टीम जो लीग वन में जबरदस्त उनका पिछला सीजन रहा है और जीते भी हैं वो, पीएसजी को भी उन्होंने हराया हुआ था शून्य एक से अगर मैं गलत नहीं हूं तो। और इसके बाद यहां पर भी उनकी शुरुआत बड़ी जबरदस्त हुई थी, लिल को उन्होंने हराया और इस मुकाबले में जीत उन्हें तीन पॉइंट देती, लेकिन क्योंकि मुकाबला सस्पेंड हो गया है तो पॉइंट्स बट गए हैं। तो ये थी जी ये पूरी की पूरी तस्वीरें। एक बार आपको फिर से पूरी तस्वीरें दिखा देते हैं फुल फ्रेम, और उम्मीद करते हैं कि इस तरह की तस्वीरें और देखने को ना मिले, खासतौर पर फुटबॉल कहीं भी चल रहा हो, दुनिया के किसी भी हिस्से में चल रहा हो, वहाँ पर ऐसी चीज़ें देखने को ना मिले, क्योंकि ऐसी तस्वीरें हमेशा से आप देखिए कि जो एडवर्टीजमेंट बाउंड्री थी उसको भी कहीं ना कहीं पूरे तरीके से भेद करिए, सारे के सारे Fans जो अंदर आ गए, धक्का मुक्की हुई, गुत्थम गुत्था भी देखने को मिली, पुलिस लगातार कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन चीज़ें जो है वो भयावह होती चली गई और इसके बाद अल्टीमेटली मैच जो है वो कॉल ऑफ ही करना पड़ गया। तो फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इस तरह की और जो तस्वीरें हैं, दिलचस्प तो नहीं कहूँगा इसे, हाँ, लेकिन ये ज़रूर था कि हैरत ज़रूर होती है इस तरह की तस्वीरों को देखकर। ऐसी और तस्वीरें भी आपके लिए लाते रहेंगे फुटबॉल से इतर, और वीकेंड शो अब से थोड़ी देर बाद आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।